नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे, शानदार होंगे। दोस्तों इस video में हम बात करने वाले हैं bihar ssc inter level का भैया संभावित डेट के ऊपर, इसका परीक्षा कब होगा। जिसका डर था ना दोस्तों, आखिरकार वही हो गया है। मैं बात क्या कर रहा हूं ना दोस्तों, हो सकता है bihar ssc inter level का Exam, क्योंकि एक साल से बच्चा इसका इंतजार कर रहा है। 2023 में वैकेंसी निकली थी और चर्चा था कि 2 से 3 महीने में इसका पेपर हो जाएगा। एक साल से ज्यादा होने के हैं, अभी तक Exam का कोई अता पता नहीं है। इस video में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे भैया जिसका डर था, जैसे मैं आपको बता रहा हूं वही आपका साबित हो रहा है। क्योंकि दोस्तों चर्चा था और दोस्तों bihar ssc ने भैया एक नोटिस भी निकाला था कि इसका पेपर जो है ना ऑनलाइन होगा, सीबीटी मोड में होगा और इसके लिए एजेंसी का चयन अभी प्रक्रिया चल रही है। इसी बीच आप लोग देखोगे ना कि भाई रेलवे ने तमाम Exam का डेट जारी कर दिया है, क्योंकि रेलवे भी ऑनलाइन Exam कंडक्ट करवाता है और bihar ssc का भी Exam ऑनलाइन कंडक्ट होगा। तो भैया दोनों का डेट अगर मैच कर जाए तो भैया बवाली हो जाएगा, क्योंकि भैया जो इसका Exam कंडक्ट करवाने वाले, मैं पहले बताता हूँ भैया bihar ssc का, ठीक है।
video में आगे बढ़े उससे पहले जिन बच्चों को मॉक टेस्ट लगाना है ना, अभी टेस्ट बुक का शानदार ऑफर चल रहा है, सिलेक्शन सीजन नाम से इनका सेल चले। आज के लिए दोस्तों ये ऑफर है, आज के बाद प्राइस इंक्रीज हो जाएगा। देखो टेस्ट बुक का एक साल का पास प्रो मात्र चार सौ उनचालीस रुपये के मिल रहा है, अनदिना छह सौ निन्यानवे प्राइस होता है। और लाइफ टाइम के लिए आप टेस्ट बुक का पास प्रो लेना चाहते हो ना, जिसका प्राइस दोस्तों अनदिना नौ सौ निन्यानवे रहता है, मात्र पाँच सौ चौवन रुपये में लाइफ टाइम दोस्तों आप लोग मॉक टेस्ट लगा सकते हो। और इसके लिए आप मेरा कूपन कोड SMART यूज कर लीजिएगा तो आपको बारह की जगह पर तेरह परसेंट का एक्स्ट्रा Discount मिल जाएगा, ठीक है। इसके माध्यम से दोस्तों आप रेलवे का तमाम वर्तमान में Exam का डेट आ गया, एलपी, टेक्नीशियन, आरपीएफ कांस्टेबल सबका लगा सकते हो, एनटीपीसी बारहवीं लेवल, ग्रेजुएशन लेवल और ग्रुप डी का आने वाला है, सबका मॉक टेस्ट लगा सकते हो। एसएससी के तमाम वैकेंसी इसमें कवर हो जाएगा, पुलिस, दरोगा, डिफेंस, बैंकिंग, मतलब हर प्रकार का आप लोग मॉक टेस्ट लगा सकते हो। मॉक टेस्ट लगाने से एक तो आपको भैया स्पीड भी इंक्रीज होता है, साथ में आपको आइडिया लगता है ना Exam में किस टाइप का प्रश्न पूछा जाता है। आज के लिए दोस्तों स्पेशल ऑफर है, आज के बाद प्राइस इंक्रीज होकर छह सौ निन्यानवे हो जाएगा, तो आज ही दोस्तों आप टेस्ट बुक का पास बाई कर लीजिएगा। और दोस्तों जैसे कि मैंने बताया टेस्ट बुक पास के बारे में, इसके माध्यम से सात सौ से ज्यादा अलग अलग Exam का टेस्ट सीरीज है, प्रीवियस ईयर का पेपर लगा सकते हो। और अगर प्रीवियस ईयर का पेपर भी डाउनलोड करना है ना तो सत्रह हजार से ज्यादा प्रीवियस ईयर का पेपर है, इंतजार मत कीजिए, करोड़ों बच्चे अभी तक अटेम्प्ट कर चुके हैं। लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में, जाइए आज ही टेस्ट बुक का पास में इनरोल कीजिए और आज से जो भी Exam का तैयारी करो सबका मॉक टेस्ट लगाना स्टार्ट कर दीजिए।
bihar ssc का इसका जो चर्चा है ना, टीसीएस कंपनी भैया के Exam इसका कंडक्ट करवाएगा और रेलवे का तमाम Exam भैया टीसीएस ही कंडक्ट करवाता है। तो इस बीच में आपका Exam का कोई चांस है दोस्तों? नहीं है। पहले बात को समझिएगा, पहले रेलवे का हम भैया बात करते हैं, जो Exam का डेट आया है ना उस पर मैं थोड़ा सा आपको ध्यान आकर्षित कराना चाहूंगा। जो ड्राइवर का Exam है एएलपी का 25 से 29 नवंबर, ये जो 25 से 29 नवंबर का डेट है इसके बीच में दोस्तों Exam होगा, एक ही कंपनी करा पाएगी क्योंकि लाखों बच्चा का Exam लड़ जाएगा, कराती भी है, मान के चलो उतना दोस्तों सेंटर बना के जुगाड़ कर लेता है तभी लड़ जाएगा, बच्चा बवाल कर देगा, तो होने वाला नहीं है। अक्टूबर चल रहा है, नवंबर पर तो दोस्तों अब अब बच्चा कहेगा 25 से पहले नहीं हो सकता, नहीं होगा 25 से पहले भैया, अब एजेंसी डिसाइड नहीं हुआ तो नहीं होगा। आगे देखिए आरपीएफ एसआई का 5 दिसंबर तक Exam है, इसके बाद होगा नहीं होगा। जेई का Exam 13 दिसंबर है, 6 से भैया bihar ssc inter level का होगा, इसके बीच में नहीं होगा। भाई टेक्नीशियन का Exam डेट है दोस्तों 16 दिसंबर से आपको लेकर 26 दिसंबर, यानी पूरा का पूरा दोस्तों इस साल कोई भी कीमत पर bihar ssc inter level का exam date का आता पता नहीं है, समझ लो, क्योंकि रेलवे का ऑलरेडी ये ऑफिशियल डेट आ चुका है दोस्तों। अब क्योंकि रेलवे ये Exam टीसीएस लेती है, I know digital zone आप पेपर देने गए होंगे, और बिहार दो या एसएससी का भी क्योंकि पेपर सीबीटी कर दिया गया है ऑफिशियल नोटिस निकाल के, तो सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह इस साल भैया Exam भूल जा, नहीं होने वाला, इसका संभावना है। हाँ, बशर्ते कि टीसीएस को ना देकर कोई और लोकल कंपनी को दे दे, जो धांधली वगैरह भैया करा सकता है। टीसीएस तो भैया टाटा की कंपनी है, समझ लो। तो टीसीएस का भैया इतिहास अच्छा रहा है, पारदर्शी तरीके से आपका Exam होता है, जो बच्चा एसएससी रेलवे के Exam देता है उसको जानकारी होगा। ये सब चीजें अब लोकल में दे देगा तो भैया कंप्यूटर हैक कर लेगा, लोकल कंपनी को दे दो कोई ऐसा कंपनी को, तो ये भी हो सकता है, सेंटर में मैनेज कर लेगा, ये भी चीजें हैं। तो लोकल को नहीं देगा बदनामी से बचने के लिए, इसीलिए समय लग रहा है, ये ध्यान रखिएगा। तो पहले इस साल तो संभावना का भैया होने वाला नहीं है, मैंने आपको जानकारी दिया। अब देखिए जो अनऑफिशियल डेट है ना, और भी रेलवे में भैया Exam है, जो कैलेंडर वायरल हुआ था ना दोस्तों Exam का, सेम टू सेम यही मैच कर गया दोस्तों। एक दिन बाद आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया। जो कैलेंडर में डेट और भी था ना, जिसको अनऑफिशियल डेट बोल सकते हो दोस्तों, आरपीएफ कांस्टेबल का Exam डेट उस कैलेंडर में है, क्योंकि Exam वही कैलेंडर फॉलो करके आगे Exam डेट आएगा। तो ये देखिए 8 तारीख, 10 तारीख, 15, 17 और 27 जनवरी 2025 को कांस्टेबल का Exam है। फरवरी में Exam नहीं है। 3 मार्च और 7 मार्च को दोस्तों आपका किसका Exam है, आरपीएफ कांस्टेबल का। जनवरी 27 में खत्म, फिर मार्च में, तो महीना जो बचता है आपके पास भैया फरवरी का महीना बचता है Exam का। आगे देखिए उसके बाद रेलवे एनटीपीसी का जो ग्रेजुएशन स्तर का Exam होगा ना अप्रैल में है, समझ लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपका इंटर लेवल का है मई जून में आपका Exam है, ठीक है। अब देखिए इसी बीच में दोस्तों आप कहोगे कि सर फरवरी में इसका Exam नहीं हो सकता, फरवरी में भी कम चांस है, क्योंकि एसएससी जीडी का जो संभावित डेट है ना जनवरी और फरवरी में है। अब जनवरी में दोस्तों क्योंकि देखो 27 में अलग अलग दिनों में है, तो इसके बीच में हो सकता है कि जीडी के ये लोग Exam ले ले, समझ रहे हो ना। क्या हो सकता है जीडी के Exam बढ़ाते पूरा का पूरा फरवरी महीना जीडी के Exam में चले जाए, क्योंकि एक ही कंपनी के Exam कंडक्ट करवाना है ना दोस्तों, क्योंकि फरवरी में Exam डेट नहीं है रेलवे का, फरवरी में हो सकता है जीडी के लिए लोग छोड़ दिए हो, समझ रहे हो ना। इस बात को समझिए दोस्तों, सारा ऑफिशियल चीज बता रहा हूँ। तो ये फरवरी में फिर पॉसिबिलिटी नहीं बनती है, फिर कब बनेगी भैया, जून के बाद। तो बच्चा बवाल काटेगा, और बिहार में इलेक्शन है, उससे पहले कैसे भी करके उनको कंडक्ट करवाना है, तो बहुत ही दोस्तों असमंजस की स्थिति है। कब Exam होगा इसका आता पता अभी तक नहीं है। बिहार एसएससी को करना क्या चाहिए ना, एक नोटिस निकालना चाहिए कि भैया आपका जो पेपर है मान चलो अगले साल जनवरी से लेकर मार्च के बीच में कराएंगे, या जनवरी से लेकर जून के बीच में कराएंगे, या जून से लेकर तो दिसंबर 2025 के बीच में कराएंगे। तो बच्चा एक तैयारी माइंडसेट तैयार करेगा ना, उसके अकॉर्डिंग पढ़ेगा ना। तो ये नोटिस निकालते हैं ना कुछ बताते हैं, बस बता दीजिए ऑनलाइन Exam होगा,
उसके बाद भूल गए, अता पता कुछ है नहीं। पाँच छः बार दोस्तों नोटिफिकेशन निकाले, फॉर्म भरो, रीओपन हो रहा है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करो, दोबारा डॉक्यूमेंट्स अपलोड करो, जिसका गलती है करेक्शन करो, फलाना ढिमकाना कर दे, लेकिन दोस्तों EXAM डेट का अता पता नहीं है, एक साल से ज़्यादा होने का है, समझ रहे हो ना दोस्तों। तो अब हम बात करते हैं कि कब आखिरकार EXAM हो सकता है। सर आप ही बता दो संभावित तिथि क्या है, कब EXAM हो सकता है। अब देखिए दो चीजें निकल के आती है, एक जो फरवरी का महीना है ना दोस्तों, क्योंकि फरवरी में भैया एसएससी के EXAM है, एसएससी जीडी कांस्टेबल का, तो फरवरी में भी उम्मीद कम लग रहा है दोस्तों, समझ लो। तो फिर फरवरी में, हालांकि ये सब ऑफिशियल डेट नहीं है दोस्तों, ये भी ध्यान रखिएगा, ऑफिशियल यही है। अब इसके बीच में अगर फरवरी में करा लेता है तो ठीक है, फिर फरवरी में नहीं कराता है तो फिर फरवरी के बाद मार्च, फिर BIHAR में इलेक्शन का डेट आ जाएगा तो फिर दिक्कत है दोस्तों, आचार संहिता लग जाएगा। तो, तो भैया अभी कुछ आता पता नहीं है, लेकिन इस साल ये हंड्रेड परसेंट मुझे जहां तक लगता है ना कि EXAM मुश्किल है, हंड्रेड परसेंट तो नहीं, लेकिन नाइन्टी नाइन परसेंट मुश्किल है, एक परसेंट संभावना छोड़ दो, टीसीएस का ना लगे कोई और कंपनी को दे दे, या फिर मन मन इन लोग बदल दे, ऑनलाइन EXAM हमारा कैपेसिटी नहीं है, हम ऑफलाइन कराएंगे, ऑफलाइन करा सकते हैं, बाद में बदल सकते हैं। तो ये भी चीज़ें निकल के आ रही है। तो आपको कुल मिला जुला कर कहने के मैंने मतलब क्या है कि इस साल पूरा आपका भैया अक्टूबर नहीं होगा, नवंबर में EXAM नहीं है, दिसंबर भी नहीं है, अगला साल आपका यहाँ पर देखोगे ना तो ये दिसंबर तक तो पैक है भैया रेलवे का। और ऑफिशियल जो ये डेट मैं बता रहा हूँ ना, इसमें जनवरी फरवरी में ऑफिशियल ये आपका जीडी का है, फिर भी ये अगर चालू हो जाता है ना तो फिर आपका भैया समझ लो EXAM कब लो लेंगे, क्योंकि रेलवे का 2025 का भी कैलेंडर आ गया है, ये सब चीज़ें हैं। तो इनके पास हम मुझे जहाँ तक लगता है कैसे भी करके कोई ना कोई जो डेट जुगाड़ करके एसएससी जीडी जैसे फरवरी में है ना, तो फरवरी में दोस्तों कुछ दिन आपका मान के चलो टीसीएस के पास कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, टीसीएस हो सकता है कि BIHAR में ही नहीं और लोकल और कहीं यूपी का, झारखंड का, इधर उधर भी EXAM कंडक्ट करवा ले एसएससी का, हो सकता है ये भी कंडक्ट करवा ले, क्योंकि एसएससी में सत्ताईस लाख अट्ठाईस लाख बच्चा है, bihar ssc की बात कर रहा हूँ। तो दोस्तों इसका EXAM नहीं भी चलेगा तो मेरे ख्याल से चले, केवल BIHAR में अगर सेंटर दे देता है तो दस से पंद्रह दिन तो चलेगा ही चलेगा, समझ लो। एक दिन में तीन तीन शिफ्ट अगर लेते हैं तब भी। ये सब चीज़ें दोस्तों निकल के आ रही है। तो अभी मुझे भी एग्जैक्ट नहीं पता, लेकिन फरवरी आप मान के चलो, या फरवरी में नहीं होता उसके बाद कभी भी EXAM ये लोग ले सकते हैं, तो ये अपना मोटा मोटी मान के चलो, ठीक है। लेकिन कोई भी अभी करेक्ट नहीं है, संभावित ही डेट है कि फरवरी में एक पॉसिबिलिटी बनती है कि फरवरी में ले ले, क्योंकि जनवरी तक ये खत्म है। फिर दोस्तों आपका फरवरी का ये महीना क्यों छोड़े, एसएससी जीडी के लिए नहीं छोड़ा होगा, यहाँ पर आप लो, लोग देखो तो फरवरी में तो फिर जीडी का हो गया, तो फिर ये मुश्किल है। तो क्या होगा दोस्तों इस पर कुछ मतलब मतलब हंड्रेड परसेंट बता पाना मुश्किल है। नहीं तो दोस्तों क्योंकि ये ऑफिशियल ये भी नहीं है, तो इस पर भी संभावना है कि फरवरी में ले ले या मार्च में ले ले दोस्तों, ठीक है, ये भी हो सकता है, या जनवरी में भी ले ले, क्योंकि जनवरी में दोस्तों ये ऑफिशियल तो है नहीं, तो इस साल तो नहीं है, ये ऑफिशियल मान के चलो दोस्तों। EXAM आपका या तो दोस्तों जनवरी में हो हो जाए या दोस्तों आपको फरवरी में हो जाए। अब जनवरी फरवरी में आप लोग कहोगे सर एसएससी जीडी का भी EXAM है, हाँ है, उसी के बीच में दोस्तों कोई या जीडी का पूरा जनवरी में ले ले तो ये फरवरी में ले लेंगे, या दोस्तों आप फरवरी में ये दोस्तों आप लोग मान के चलो जीडी का अगर ले रहे हैं तो जनवरी में इस, इसका ले ले। तो ये सब कब डिसाइड होगा, जब दोस्तों कंपनी डिसाइड होगी कि टीसीएस ले रही है कि कौन ले रही है। तो कुल मिला जुला कर लास्ट में भैया निष्कर्ष क्या निकलता है, इस साल आपका paper Bihar SSC inter level का नहीं है, अगले साल फरवरी में हो सकता है कि Exam ले, नहीं तो फिर एक के, इसके बाद दोस्तों अगर रेलवे जारी कर देता है तो फिर आपका जून जुलाई कब जाएगा तो कोई पता नहीं। तो यह है bihar ssc को करना चाहिए, एक नोटिस निकालना चाहिए, बताना चाहिए कि हम इसके बीच में Exam लेंगे, दो चार महीने का भैया गैप रख लो ना इसके बीच में। तो ये सब चीज़ें निकल के आ रही थी, एक अपडेट मैंने आपको प्रोवाइड करवाई और डेट भी मैंने आपको बताई कि क्या संभावना निकल के आ रहा है। चलिए फिलहाल दोस्तों video में बस इतना ही रखते हैं। कोई सवाल कोई डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। धन्यवाद।